गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम लोग एमएससी Chemistry में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के अंदर neighbouring group participation reaction discuss करेंगे। इसको ही हम लोग बोलते हैं एनकाइमेरिक असिस्टेंस भी बोलते हैं, ठीक है। शॉर्ट में बोले तो NGP भी इसको कहते हैं। देखो, इससे पहले हमने क्या डिस्कस किया है, एक S N one reaction discuss की है और एक S N two reaction discuss की है। आज हम लोग का जो टॉपिक होगा वो होगा NGP यानी नेबरिंग ग्रुप पार्टिसिपेशन रिएक्शन। अब इसमें होता क्या है कि इसमें क्या होता है, एस एन वन में रेसिमाइजेशन, आप सभी को पता होगा, रेसिमाइजेशन विथ सम इन्वर्जन, ठीक है। जबकि एस एन टू में जो होता है वो क्या होता है, इन्वर्जन होता है। क्या होता है, इन्वर्जन होता है, ठीक है। जबकि NGP में जो होगा वो होगा retention of configuration. Retention of configuration का मतलब क्या हुआ कि सपोज हमारे पास ये रिएक्टेंट है ए और यहाँ पर प्रोडक्ट बन गया बी, अगर इसका कॉन्फ़िगरेशन एस आया तो इसका भी क्या रहेगा, एस रहेगा। अगर इसका आर होगा तो इसका भी क्या होगा, आर ही होगा। तो इसको बोलते हैं रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। मतलब जैसा जैसा कॉन्फ़िगरेशन रिएक्टेंट का होता है वैसा ही अगर प्रोडक्ट का होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो NGP को देखते हैं कि इसमें आखिरकार होता क्या है। क्या लिखा है, number of nucleophilic substitution reaction which occur with complete retention of configuration, ठीक है। इन रिएक्शन में क्या होता है, in these reaction there is a atom और group with lone pair of electron beta to the leaving group और फार अवे। ऐसा बोल रहा है कि इसमें NGP तभी हो सकती है, कह रहा है, जब हमारे पास सपोज करो हमारे पास ये दो कार्बन है, एक दो कार्बन है, यहाँ पर लगा है लिविंग ग्रुप लगा है, ठीक है। तो इस कार्बन को बोलेंगे अल्फा कार्बन, इसके बगल वाला जो कार्बन है इसको बोलते हैं बीटा कार्बन। अब NGP तब होगी कह रहा है जब बीटा कार्बन में कोई ऐसा एटम जुड़ा हो या ऐसा ग्रुप जुड़ा हो जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। सपोज हमारे पास एक्स है, इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो तब NGP पॉसिबल हो सकती है। पर किसी किसी केस में क्या होता है कि बीटा से दूर वाले कार्बन में, मतलब गामा डेल्टा वाले कार्बन में भी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो तो भी NGP हो जाती है। उनको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो बेस्ट कंडीशन आपको पता होना चाहिए, जो नेसेसरी कंडीशन है कि लिविंग ग्रुप के बीटा कार्बन में एक ऐसा एटम और ग्रुप अटैच होना चाहिए जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, तभी NGP हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सबके सब लिखा हुआ है। क्या लिखा, in these reaction there is there is atom और group with lone pair of electron beta to the leaving group और फार अवे, या उससे दूर कह रहा है, ठीक है। It consist of two consecutive S N two reaction, इसमें दो कंजुगेटिव S N two reaction होती है विद इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। अब आपको पता है एस एन टू होगी तो इन्वर्जन होगा कॉन्फ़िगरेशन का, ठीक है। Thus the net result is retention of configuration. दो होगी, दो यहाँ पर क्या होगा, सपोज हमारे पास है ए, ए से बी और सी बन गया, ठीक है। ये बीच में कोई इंटरमीडिएट बन रहा है जैसे, तो यहाँ से क्या होगा, कह रहा है यहाँ से पहली S N one S N two reaction यहाँ पर तक होगी, तो दो कंजुगेटिव एस एन टू होंगी। उसके बाद इसके बाद भी एस एन टू रिएक्शन होगी, तो यहाँ पर क्या होगा, इन्वर्जन, ठीक है। एस एन टू में क्या होता है, इन्वर्जन। जब इन्वर्जन का इन्वर्जन करेंगे तो क्या बन जाएगा, रिटेंशन, ठीक है। कहने का मतलब क्या है, देखो रिएक्टेंट का सपोज करो रिएक्टेंट का कन्फिग्रेशन है आर, क्या है आर, और प्रोडक्ट का कन्फिग्रेशन अगर इन्वर्जन होगा तो क्या बनेगा, एस बनेगा, सिंपल बात है, आर का एस बनेगा तो इसको बोलते हैं इन्वर्जन, ठीक है। जब हम इसका भी इन्वर्जन करेंगे तो क्या बन जाएगा, दोबारा से आर बन जाएगा। तो जो प्रोडक्ट होगा हमारे पास उसका जो कन्फिग्रेशन होगा वो कैसा बन जाएगा, आर। तब लिखा है कि इन्वर्जन दो conjugative S N two reaction होंगी, इसमें भी इन्वर्जन होगा, इन्वर्जन होगा तो आर का एस बन जाएगा, अगर यहाँ पर एस होगा तो आर बन जाएगा, ठीक है। तो जब इसका भी इन्वर्जन करेंगे तो इसका जस्ट उल्टा बन जाएगा, वो क्या होगा, आर होगा। तब बोला कि कंप्लीट रिटेंशन ऑफ कन्फिग्रेशन इस टाइप की रिएक्शन में होता है, ठीक है। अब देखो तो इसकी जो मैकेनिज्म है वो पहले डिस्कस करते हैं कि आखिरकार ऐसा होता कैसे है। तो step number first, neighbouring group attack the carbon containing leaving group. अब आपको देखो, ये देखो, ये है लीविंग ग्रुप एल, ये अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन से जो अटैच्ड कार्बन है इसको क्या बोलेंगे हम लोग, बीटा कार्बन बोलेंगे, बीटा कार्बन, ठीक है, ये है बीटा कार्बन। अब यहाँ पर देखो आप, इसके पास लोन पेयर है, तो लोन पेयर क्या करेंगे, इस कार्बन पर लिविंग ग्रुप पर डेल्टा नेगेटिव होगा, कार्बन पर क्या होगा, डेल्टा पॉजिटिव होगा, और लोन पेयर कभी भी डेल्टा पॉजिटिव पर अटैक करते हैं तो पीछे से अटैक किया इन्होंने बैक साइड से, ठीक है। अब क्योंकि इसको भी इन्वर्जन, देखो इसको इन्वर्जन बोलेंगे क्योंकि बैक साइड से अटैक हो रहा है, और ये स्टेप होता है स्लो, इसको ही बोलते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, ठीक है। तो होगा क्या, देखो यहाँ से लिविंग ग्रुप लीव कर जाएगा तो माइनस ले जाएगा अपने साथ, और इसके और इसके बीच में ट्रांजिशन स्टेट मतलब इंटरमीडिएट बन जाएगा, कौन सा, साइक्लिक इंटरमीडिएट, ऐसे बन गया। देखो ये यहाँ से जुड़ जाएगा बॉन्ड बन जाएगा, क्योंकि लोन पेयर डोनेट कर रहा है तो जेड पर क्या आएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब step number two, step number two में क्या होगा, अटैक ऑफ एक्सटर्नल न्यूक्लियोफाइल। अभी भी देखो जो ये जेड लोन पे जिसके पास लोन पेयर थे ये भी न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा था, अटैक कर रहा है, पर ये इंटरनल न्यूक्लियोफाइल है, इसी के अंदर है, ठीक है। अब आएगा दूसरे स्टेप में, बाहर से कोई नया न्यूक्लियोफाइल आएगा, वो अटैक करेगा इस कार्बन पर, चाहे इस कार्बन पर या इस कार्बन पर, बात एक ही है, ठीक है। अब देखो इसी में करेगा कि तभी रिटेंशन हमारा हो पाएगा। तो इस पर क्या होगा कि ये जेड पॉजिटिव है, कार्बन पर क्या है, कार्बन पर अभी ये जो जेड पॉजिटिव है इस का जो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन होंगे उनको अपनी तरफ शिफ्ट करेगा, अपनी तरफ शिफ्ट करेगा तो इस पर आएगा पॉजिटिव चार्ज और ये न्यूट्रल हो जाएगा। ये पॉजिटिव चार्ज में न्यूक्लियोफाइल अटैक कर देगा। तो आप देखो जहाँ पर जेड था पहले स्टार्टिंग में, देखो जेड इस साइड था, अभी भी इसी साइड रहा, ठीक है। यहाँ से लिविंग ग्रुप हट गया, यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल आएगा, तो इसको क्या बोलते हैं, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। अगर आप हम कोई इसमें एक्चुअल मॉलिक्यूल लेंगे उसका कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो अगर यहाँ पर आर होगा तो यहाँ पर भी आर ही आएगा, अगर यहाँ पर एस होगा तो यहाँ पर ही एस आएगा, ठीक है। अब देखो इसके बारे में थोड़ा सा और अब क्या लिखा है, since the neighbouring group acting as nucleophile is present in the same molecule. मैंने बोला था अभी कि जो भी न्यूक्लियोफाइल है कह रहा है सिंस the neighbouring group, जो नेबरिंग ग्रुप है वही न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है। ऊपर वाले में इसमें देखा होगा आपने ये वाला जेड, वही न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है और वो उस अंदर ही अंदर मॉलिक्यूल के अंदर पहले से प्रेजेंट है। अगर पहले, पहले से प्रेजेंट होगा तो वो क्या होगा, फास्ट अटैक करेगा, तुरंत अटैक करेगा, ठीक है। <clears throat> Such reaction occur thousand time faster than other nucleophilic substitution reaction. इसलिए जो ये NGP का जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के रेट ऑफ रिएक्शन से बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें जो न्यूक्लियोफाइल है वो अंदर भी प्रेजेंट है, अंदर ही है तो क्या होगा, अटैक के लिए ईजिली अवेलेबल होगा और जल्दी से, बहुत जल्दी इमीडिएटली अटैक कर देगा, जिससे जल्दी से प्रोडक्ट फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं, अ, कुछ एग्जांपल्स इसके। तो यहाँ पर देख सकते हो इसमें जो एग्जांपल हमने लिया है इसमें ऑक्सीजन जो एटम होगा वो नेबरिंग ग्रुप की तरह पार्टिसिपेट करेगा रिएक्शन में। यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले कि इसमें NGP हो सकता है कि नहीं हो सकता, हमको ये देखना है। देखो सबसे पहले अल्फा कार्बन देखो, अल्फा कार्बन जिसके साथ लिविंग ग्रुप जुड़ा, तो यहाँ पर हेलोजन है, इस कार्बन को बोलेंगे अल्फा कार्बन। अब यहाँ पर बीटा कार्बन भी है, सही है, बीटा कार्बन है। बीटा कार्बन में एक ऐसा ग्रुप होना चाहिए जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, तो यहाँ पर है ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। तो इसमें क्या होगा, पहले स्टेप में जो बेस है, बेस इसका प्रोटॉन अब्स्ट्रैक्ट करेगा, इस पर आएगा नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर से एच टू ओ बाहर हो जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, जो ओ एच ऊपर माइनस आया ये अटैक करेगा बैक साइड से। बैक साइड से अटैक इसलिए कर रहा है क्योंकि जो लिविंग ग्रुप है वो फ्रंट साइड में है, देखो तो बैक साइड से अटैक करेगा। तो ये जो ज्योमेट्री है देखो कहाँ से दिखा रखे है, बैक साइड से, क्योंकि लिविंग ग्रुप कहाँ था, फ्रंट साइड में था, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, दूसरा स्टेप था, दूसरे स्टेप में क्या होगा, जो ओ एच माइनस है एक्सटर्नल न्यूक्लियोफाइल वो अटैक करेगा। अटैक कहाँ पर करेगा, जहाँ से लिविंग ग्रुप लीव किया, तो यहाँ पर से लीव किया तो यहीं पर अटैक करेगा, ठीक है। अब कहाँ से अटैक करेगा, लिविंग ग्रुप के साइड था, देखो ये देखो ये किस साइड था, ये बैक साइड में, तो ये फ्रंट साइड से अटैक करेगा, तो ज्योमेट्री में तो दिखा रखा है। अब हम इसका और इसका आर एस करेंगे तो इसका आर कॉन्फ़िगरेशन आएगा, तो इसका भी क्या आया, आर कॉन्फ़िगरेशन आया, इसलिए क्या बोला, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। जैसा कॉन्फ़िगरेशन रिएक्टेंट का था वैसा ही प्रोडक्ट का आया, तब इसको बोलते हैं रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। ऐसे ही दूसरा एग्जांपल लेते हैं जिसमें सल्फर एटम नेबरिंग ग्रुप की तरह बिहेव कर रहा है, तो आप इसमें देख सकते हो। तो यहाँ पर क्या है देखो, सबसे पहले अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन के पास हेलोजन है सी एल, तो यहाँ पर भी हेलोजन है, बात एक ही है, ये भी लिविंग ग्रुप, ये भी लिविंग ग्रुप, कहीं पर एक, एक जगह अटैक करेगा। तो ये अल्फा कार्बन, ये बीटा कार्बन, बीटा कार्बन में ऐसा एटम है जिसके पास लोन पेयर है, तो लोन पेयर है, ठीक है। तो बैक साइड से अटैक करेगा, सेम साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, सॉरी ट्रांजिशन, साइक्लिक इंटरमीडिएट बनता है, ठीक है, ये हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में external nucleophile S two O या तो यहाँ पर भी अटैक कर सकता है, यहाँ पर भी अटैक कर सकता है, तो आंसर बनेगा ये, ठीक। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं।
तो यह ये एग्जांपल ले रखा है हमने जिसमें हेलोजन नेबरिंग ग्रुप की तरह पार्टिसिपेट कर रहा है रिएक्शन में। तो सेम वही कंडीशन, ये लिविंग ग्रुप है, अल्फा कार्बन बीटा कार्बन, इसके पास ऐसा ग्रुप या ऐसा एटम है जिसके पास लोन पेयर है तो NGP होगा, ठीक है। ये बैक साइड से अटैक करेगा इसके, ये देख लो, तो बैक साइड से अटैक करेगा तो ये तो लिविंग ग्रुप तो लीव कर जाएगा और इसके और इसके बीच में क्या होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा और क्या बन जाएगा हमारे पास, बन जाएगा साइक्लिक इंटरमीडिएट। इसके बाद प्लस चार्ज आ गया, इसने लोन पेयर दिया तो प्लस चार्ज आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जो एसिटिक एसिड है ये न्यूक्लियोफाइल की तरह, मतलब एक्सटर्नल न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा, अटैक करेगा, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर लिखा है ए सी ओ एच, ओ के पास लोन पेयर है, ये यहाँ पर अटैक करेगा, ये बॉन्ड इधर को ब्रेक हो जाएगा। तो सेम टू सेम ये देखो आप, सेम टू सेम रिटेंशन हो गया, ठीक है। उसके बाद next neighbouring group participation by pi bond, pi bond भी नेबरिंग ग्रुप की तरह बिहेव करते हैं। कैसे देखो, सेम यहाँ पर हमारे पास क्या है, टोसाइल ग्रुप है, लिविंग ग्रुप, इसको ये लीव कर दिया, तो इसने अटैक किया तो इसने लीव कर दिया, तो यहाँ से और यहाँ से क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, या तो यहाँ पर प्लस चार्ज आएगा या तो यहाँ पर प्लस चार्ज आएगा, दोनों पर एक ही जैसा बनेगा। तो हमने क्या बना दिया है, साइक्लिक इंटरमीडिएट फॉर्मेशन कर दिया, प्लस चार्ज या तो यहाँ पर होगा या तो यहाँ पर होगा, ठीक है, इसलिए दोनों जगह दिखा दिया। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, A C O H external nucleophile attack करेगा, वहीं पर अटैक करेगा जहाँ पर से ये लिविंग ग्रुप लीव कर गया, तो देखो यहाँ से ए सी ओ, ठीक है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिसमें जो ग्रुप्स होते हैं या एटम्स होते हैं या बॉन्ड भी होते हैं वो नेबरिंग ग्रुप की तरह पार्टिसिपेट करते हैं।